Hello everyone, welcome to zchem chemistry classes. तो भाई हम पढ़ रहे थे ऑर्गेनिक chemistry का बेसिक्स। इसमें हमने पहले hybridization स्टार्ट किया था। तो hybridization जितने होते हैं वो सारे पढ़ चुके हैं, उनके फाइंड करने की ट्रिक भी जान चुके हैं भाई। उसके बाद हमने टॉपिक स्टार्ट किया था bondparameters। भाई bondparameter मैंने तीन चीजें आपको बताई थी। पहली थी bond length, दूसरी bond angle, और अब है हमारा bond energy। भाई bond length और bond angle और उनको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स हम पहले ही कर चुके हैं। लास्ट लेक्चर आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है भाई, है ना। अभी हम पढ़ने वाले हैं bond energy और उसको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स। चलिए भाई बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं bond energy। सर कहीं ना कहीं से बात हमारी बात आ रही बॉन्ड की तो बात कर रहे हैं, अब एनर्जी से रिलेटेड क्या है, किसी बॉन्ड में कितनी एनर्जी होती है। तो बहुत ही सिंपल सी बात अगर मैं बात को बताऊं तो क्या होती है भाई bond energy। हम ये बोल सकते हैं कोई भी एटम है, मान लीजिए एक एटम है, ये दूसरा एक एटम है और इनके बीच में एक बॉन्ड बना हुआ है। भाई जब दो एटम्स के बीच में एक बॉन्ड बना हुआ है तो उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स होगा, उनके बीच में एनर्जी का एक अट्रैक्शन फोर्स होगा ना। अगर मेरे को इसको ब्रेक करना, अगर मैं इस बॉन्ड को ब्रेक करूं तो भाई यहां पर मेरे को कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी। इसी को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं भाई, Bond dissociation energy। क्या बोलेंगे हम इसको, Bond dissociation energy। यानी बॉन्ड को तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी दी जाती है that is known as bond dissociation energy। तो भाई इसी Bond dissociation energy को नाम दिया जाता है bond energy। बात आती है कि सर Bond dissociation energy को bond energy बोलेंगे क्या? किसी केस में बोलेंगे, किसी में नहीं बोलेंगे। सर किस केस में बोलेंगे, किस में नहीं बोलेंगे, वो सारी चीज जान लेते हैं, ठीक है ना। अभी पहले हम बात करते हैं कि bond energy को किस केस में Bond dissociation energy बोलते हैं, किस में नहीं बोलेंगे। तो देखिए भाई अगर हम बात करें डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स की, किसकी बात करें भाई, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स की। तो डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स में करना क्या है आपको, आपको लेना है वन मोल। क्या लेना है, वन मोल। कोई भी डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल हो सकता है, ठीक है ना। और उस मॉलिक्यूल के बॉन्ड को अगर मेरे को मान लीजिए ब्रेक करना है, अगर इसको क्या करना है, मेरे को ब्रेक करना है, तो ब्रेक करना है तो मुझे कुछ ना कुछ ऑफ अमाउंट यहाँ पर एनर्जी दी जाएगी, उसे हम बोलते हैं Bond dissociation energy। उस एनर्जी को हम क्या बोलेंगे, Bond dissociation energy। और सर इसी Bond dissociation energy को हम बोलते हैं bond energy। किसके केस में भाई, only the in the case of diatomic molecules. तो हम सीधा सीधा ये बोल सकते हैं डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स के केस में अगर हमारा कोई डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स है तो उसका एक मोल में जितने बॉन्ड है उनको तोड़ने के लिए जितना अमाउंट ऑफ एनर्जी दी जाती है that is known as bond energy।
भाई सीधी सीधी बात है, आपको मान लीजिए कोई बॉन्ड है, आपको ये चीज कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि जैसे कोई बॉन्ड है, अगर मेरे को वो तोड़ना है तो एनर्जी देनी पड़ेगी। भाई जैसे मान लीजिए स्टिक है, अगर मेरे को इसको तोड़ना है तो मुझे खुद एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी ना, मुझे ताकत लगानी पड़ेगी ना। तो वही सीधी सीधी बात है, अगर किसी बॉन्ड को ब्रेक करना है, उसको डिसोसिएट करना है तो एनर्जी देनी पड़ती है, that is known as bond dissociation energy. और अगर वही Bond dissociation energy को हम क्या बोलते हैं, Bond energy, अगर वो हमारा क्या है, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स है। सर अगर मान लीजिए दो एटम से ज्यादा मॉलिक्यूल हो गई तो उस केस में Bond dissociation energy को Bond energy नहीं बोलेंगे, नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे सर? जैसे मान लीजिए एक ए से मेरे इस बार दो बी बने हैं, दो बी बने हैं भाई, है, तो अभी मेरे को क्या है, ये वाला बॉन्ड तोड़ना है तो इसकी dissociation energy मान लीजिए डी वन है, ये वाला बॉन्ड ब्रेक करना है, इसकी dissociation energy मान लीजिए डी टू है, तो क्या इनको अलग अलग Bond energy बोलेंगे? नहीं भाई। अब इस केस में Bond energy का टर्म क्या होगा सर, वो चीज हमें जानना है। तो देखिए क्या होता है, अगर हमारे क्या है मल्टीपल एटम्स दे रखे हैं, यानी हम बोल सकते हैं आपकी क्या है पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स हैं, तो उस केस में किसी भी पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल के वन मोल में कितने में, कितने में भाई, वन मोल, वन मोल में जितने भी बॉन्ड्स हैं उनको ब्रेक करने के लिए जितनी भी आपको एवरेज, जितनी भी आपको average energy दी जाती है, average energy की रिक्वायरमेंट होगी, that is known as bond energy. क्या बोला जाएगा उसको, Bond energy. क्वेश्चन कहेंगे सर अभी तक तो कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं क्या बोले जा रहे हो। एक क्वेश्चन से समझते हैं, है ना। देखो कैसे, जैसे हम ये मानते हैं मेरे पास में सी एच फोर है, क्या भाई सी एच फोर, यानी कार्बन के पास में एक कार्बन है और एक कार्बन के पास में चार हाइड्रोजन है, ठीक है ना। अगर मैं क्या करता हूं सी एच फोर में से अगर मैं एक हाइड्रोजन को अलग करता हूं तो बचेगा क्या भाई मेरे पास, सी एच थ्री बचेगा। मैंने कार्बन से एक हाइड्रोजन अलग करने का मतलब उस बॉन्ड को तोड़ा है, भाई उस बॉन्ड को तोड़ा है तो हाइड्रोजन अलग तभी तो होगा, तो इसको हम Bond dissociation energy बोलेंगे। भाई कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी, उसको मैंने मान लीजिए डी वन है सर, कितनी एनर्जी देनी पड़ी, डी वन। अगर मान लीजिए अभी मेरे पास तीन हाइड्रोजन बचे हैं, इसमें से मैं एक और बॉन्ड को तोड़ देता हूँ, एक और मैंने बॉन्ड तोड़ दिया तो क्या बचेगा सर, सी एच टू बचेगा। भाई दूसरे वाले हाइड्रोजन को तोड़ने के लिए उसको भी तो हमें कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी, उसको मान लीजिए डी टू मान लीजिए, dissociation energy वन और dissociation energy टू। अब मुझे मान लीजिए सी एच टू बचा, इसमें से एक और हाइड्रोजन को अलग करना है, क्या बचेगा मेरा, सी एच बचेगा। सर इसके लिए एनर्जी दी जानी पड़ेगी, उसे हम क्या बोलेंगे, डी थ्री बोलेंगे। अगर मान लीजिए मेरे पास सी एच है, लास्ट हाइड्रोजन को भी अलग करना है, ये हो जाएगा मेरा सी, यहाँ पर मेरी dissociation energy कितनी देनी पड़ी, डी फोर। क्या कहना चाह रहे हैं सर, कहना ये चाह रहे हैं हम कि अगर मेरे पास में कार्बन है, सी एच फोर है मेरे पास, यहाँ पर क्या है पांच एटम्स हैं, यानी एक कार्बन से चार हाइड्रोजन लगे हैं। अब उन चारों को मुझे अलग-अलग तोड़ना है, तो हर एक बॉन्ड की dissociation energy क्या रहेगी, अलग।
यहां पर अगर मैं बात करूं, मैंने कितना ले रखा है भाई सी एच फोर, वन मोल, कितना ले रखा है, वन मोल सी एच फोर है, तो उनमें अलग-अलग dissociation energy है। अगर मैं एवरेज वैल्यू कैसे निकालते भाई, जितनी वैल्यू है सबको जोड़ दीजिए, सबके अमाउंट को, जितनी वैल्यू उतने से डिवाइड कर दीजिए। जैसे मान लीजिए dissociation energy दे रखी है, इनका मेरे को एवरेज निकालना है, तो कैसे निकालूंगा भाई? अगर मेरे को Bond energy चाहिए तो Bond energy क्या बताई हमने, Bond energy ये, अ, क्या है हमारी एक एवरेज एनर्जी, यानी कि dissociation energy फर्स्ट को प्लस dissociation energy टू को प्लस dissociation energy थ्री को प्लस dissociation energy फोर को, चारों को डिवाइड करो, चार से डिवाइड कर दो, ये क्या आ जाएगा आपका dissociation energy का फॉर्मूला आ जाएगा। क्या आ जाएगा भाई ये डिसोसिएशन, अ, सॉरी Bond energy का क्या आ जाएगा फॉर्मूला। तो हमने क्या कहा भाई, हमने ये कहा सर Bond energy क्या होती है, तो सीधा सीधा हम बोलेंगे Bond energy क्या होती है, किसी भी मॉलिक्यूल में, किसी भी मॉलिक्यूल के वन मोल में जितने भी बॉन्ड होते हैं उनको तोड़ने में जितनी एवरेज वैल्यू की रिक्वायरमेंट होती है that is known as bond energy. एक बार डेफिनेशन लिख दें, ठीक है सर, डेफिनेशन लिखो थोड़ी सी, तभी थोड़ा सा हम बोल पाएंगे कि हम कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक है ना। तो हम बोलेंगे the average value, the average, अरे है, the average value of energy required, required to break, to break all the bonds, all the bonds present in one mole of molecules, one mole of molecule. किसी भी मॉलिक्यूल के वन मोल में जितने बॉन्ड हैं सबको तोड़ने में जितनी एवरेज एनर्जी की रिक्वायरमेंट है that is known as bond energy, चाहे वो आपका डायटमिक मॉलिक्यूल हो चाहे आपका पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल हो। इतनी बात मुझे समझ में आ रही होगी आपको, है ना। यानी हम बोल सकते हैं अगर आपका एक मोल मॉलिक्यूल है उसके बॉन्ड्स को सभी को तोड़ने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है that is bond energy. Sir bond energy को डिफाइन करने की एक और डेफिनेशन होती है, वो क्या होती है, जैसे कि हमने ये बोला, क्या बोला सर, बॉन्ड को तोड़ना है तो एनर्जी देनी पड़ेगी। मान लीजिए बॉन्ड बनाना हो तो अगर बॉन्ड बनता तो वहां स्टेबिलिटी आती, वहां से एनर्जी निकलती है। सर जितनी निकलेगी उतनी देनी पड़ेगी, यानी हम बोल सकते हैं दो टर्म में, अगर बॉन्ड को तोड़ना है तो एनर्जी देनी पड़ेगी और बॉन्ड बनेगा तो एनर्जी निकलेगी। तो इसी डेफिनेशन को जस्ट अपोजिट भी हम बोल सकते हैं कि किसी मॉलिक्यूल में बॉन्ड फॉर्मेशन में कितने में वन मोल, वन मोल हम बोल सकते हैं, वन मोल मॉलिक्यूल को फॉर्म करने में जितनी एनर्जी रिलीज होती है वो भी हमारी क्या कहलाती है, Bond energy कहलाती है। तो मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई।
सिंपली ये समझो सर, बॉन्ड को तोड़ना है, एनर्जी देनी है। एक मोल मॉलिक्यूल्स में जितने बॉन्ड तोड़ने हैं उनकी एवरेज एनर्जी क्या कहलाएगी? Bond energy. ठीक है सर, अभी हमें करना क्या है, अभी हमें इसके करने हैं फैक्टर्स। सर ऐसा कुछ बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो हमारे Bond energy को अफेक्ट करते हैं। जैसे क्वेश्चन में आता है, आपको दे दी जाती है कि सर इनमें से, इनमें से, इनमें से बताइए किसकी Bond energy ज़्यादा है, किसकी Bond energy कम है। तो हम इसकी Bond energy को कैसे पता करेंगे? जैसे कि मान लीजिए मेरे पास में क्या है, सी सिंगल बॉन्ड सी, कहीं ये दे रखा है, कहीं दे रखा है S I single bond S I, मेरे को दे रखा है G E single bond G E. Sir इनमें से बताना किसमें हमारा क्या है, Bond energy किसकी ज्यादा होगी। भाई जितना बॉन्ड स्ट्रांग होगा Bond energy उतनी ही ज्यादा होगी। इस टाइप का क्वेश्चन आता है। तो सर कैसे याद रखेंगे? तो पहला फैक्टर हमने लिया है साइज ऑफ एटम। भाई एटम का साइज भी Bond energy को अफेक्ट करता है। सर कैसे करेगा, मैं आपको यहां पर बता दूं, bond energy is inversely proportional to the size of atom. Size of atom inversely proportional होता है किसके? साइज ऑफ एटम के। एटम का साइज जितना बड़ा होगा उसकी Bond energy उतनी ही कम। जैसे मान सकते हैं छोटे छोटे एटम है, पास पास लगे हैं, इनमें अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होगा। जैसे जैसे साइज बढ़ेगा इनके बीच की bond length बढ़ेगी। भाई bond length बढ़ेगी तो एटम्स कहाँ जाएंगे? दूर। भाई छोटे एटम है, पास पास है, जैसे जैसे साइज बढ़ेगा वो दूर दूर जाएंगे नहीं जाएंगे, क्योंकि साइज बढ़ेगी तो उनके बीच की bond length बढ़ेगी। हमने bond length वाले फैक्टर्स में देखा था। और आपको पता है भाई एक लकड़ी ले लो, है ना, छोटी लकड़ी ली मैंने उसको तोड़ो, और एक बड़ी लकड़ी लो उसको तोड़ो, जाहिर सी बात है सर बड़ी लकड़ी तुरंत टूट जाती है, छोटी लकड़ी नहीं टूट पाती। इसका मतलब जिसका bond length हमारी कम होगी, जिसकी bond length हमारी कम होगी उसकी Bond energy ज्यादा होगी। भाई छोटी लकड़ी को तोड़ने के लिए ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो bond length कब कम होगी? जब सर साइज कम होगा। अगर साइज कम होगा तो लेंथ कम होगी। जैसे कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम की अगर हम बात करें, जब हम अप टू डाउन जाते हैं तो कैसे करते हैं, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, है ना, और टिन, लेड कुछ इस टाइप से होता है, टिन लेड कुछ इस टाइप से होता है। ऊपर से नीचे जाते हैं तो साइज हमारा क्या होता है, साइज हमारा बढ़ता है। ये तो आपको पता है, किसी भी पीरियोडिक टेबल में अप टू डाउन जाते हैं तो साइज क्या होता है, इंक्रीज। यानी कार्बन से बड़ा साइज सिलिकॉन का है, सिलिकॉन से बड़ा साइज जर्मेनियम का है। तो भाई यहाँ से हम एक चीज देखते हैं, जैसे जैसे साइज बढ़ेगा, सर यहाँ कार्बन से बड़ा साइज सिलिकॉन का, सिलिकॉन से बड़ा जर्मेनियम का, साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ रहा है तो इनके बीच की bond length बढ़ेगी, bond length बढ़ेगी तो आसानी से टूट जाएगी। आसानी से टूटने का मतलब क्या है, कम एनर्जी में टूट जाएगी भैया। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं सर साइज इसका कम है, पास पास होंगे, स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, Bond energy ज्यादा देनी पड़ेगी, तो हम बोलेंगे सर सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा Bond energy किसकी होगी, इनकी होगी।
तो हमने यहाँ से ये चीज समझ ली। क्या कहना चाह रहे थे सर? हम तो बस इतना कहना चाह रहे थे कि साइज अगर हमारा छोटा है तो Bond energy ज्यादा होगी, क्योंकि अगर साइज छोटा है तो bond length हमारी कम होगी, और छोटी bond length ज्यादा स्ट्रांग होती है क्योंकि वहां पर अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होता है, इसलिए उनकी Bond energy ज्यादा होती है। मुझे लगता है पहली पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। हम अगले फैक्टर की बात करते हैं। भाई दूसरा फैक्टर है हमारे पास में bond order. Bond order, sir bond order की अगर हम बात करें, क्या बॉन्ड ऑर्डर भी Bond energy को अफेक्ट करता है? बिल्कुल करता भी है। कैसे करता है बताना। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक हमारे पास कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन है, एक मेरे पास कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, एक मेरे पास कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन है। आपको बॉन्ड ऑर्डर तो पता होगा, नंबर ऑफ बॉन्ड्स है ना भाई। इसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना है, हम यहाँ की बात करें सर, क्या बात करें, अगर मैं बॉन्ड ऑर्डर की बात करूं, इसमें बीच में कितना एक बॉन्ड है तो बॉन्ड ऑर्डर वन हो गया, इन दोनों के बीच बॉन्ड दो है तो बॉन्ड ऑर्डर टू हो गया, इन दोनों के बीच बॉन्ड तीन है तो बॉन्ड ऑर्डर थ्री हो गया। भाई बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है? Bond order is the number of bonds between two atoms. इन दोनों एटम्स के बीच में कितने बॉन्ड है, that is the bond order. अब बॉन्ड ऑर्डर बढ़ने से, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ने से Bond energy पर क्या फर्क पड़ेगा ये आपको बताना। भाई एक चीज सोच लो, हमने पहले से जान रखा है भैया, क्या जान रखा है कि सर अगर सिंगल बॉन्ड होता है, अगर हमारे पास सिंगल बॉन्ड होता है तो सिग्मा बॉन्ड होता है, डबल बॉन्ड होता है तो एक सिग्मा एक पाई होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है तो क्या होता है भैया, एक सिग्मा होता है और दो पाई। इसका मतलब भाई सिग्मा तो तीनों में बराबर है, सिग्मा तीनों में एक एक है, स्ट्रेंथ सिग्मा की तीनों में सेम होगी, तो फिर सर डिफरेंट किसमें होगा, पाई में। जब पाई बॉन्ड भी एक्स्ट्रा लगे हैं इसका मतलब स्ट्रेंथ तो कुछ ना कुछ बड़ी होगी ना। यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में एक बॉन्ड लगा है, यहाँ कार्बन कार्बन के बीच दो बॉन्ड लगे, जब दो बॉन्ड लग गए तो उनकी स्ट्रेंथ बढ़ गई ना, उनके बीच अट्रैक्शन फोर्स बढ़ जाएगा, आपस में पास पास आएंगे, bond length भी कम होगी, अट्रैक्शन फोर्स बढ़ जाएगा। यानी कि हम बचपन में कहानी पढ़ते थे नॉर्मली, जैसे बताते कि, कि एक कोई पिता होता था अपने बच्चों को क्या देता, कोई लकड़ी दे देता था ना, एक एक लकड़ी देता था, सभी लोग तोड़ लेते आराम से। फिर दो लकड़ी देता, तोड़ना थोड़ा मुश्किल, तीन लकड़ी देता, तोड़ना मुश्किल, गट्ठर दे दिए, तोड़ना बिल्कुल ही खत्म, तोड़ ही नहीं पाते थे। तो वही वाली चीज हम यहाँ पर समझ सकते हैं कि अगर सिंगल बॉन्ड है भाई तो उसकी bond strength कम है, आसानी से टूट जाएगा। डबल बॉन्ड आ गए तो दो बॉन्ड आ गए भाई, स्ट्रेंथ तो बढ़ेगी ना, बढ़ेगी तो इसका मतलब इनकी Bond energy क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो यहां से हम अगर इन तीनों में बात करें सर Bond energy किसकी ज्यादा होगी, अगर इन तीनों में बात करें किसकी, Bond energy की, तो सर हम कहेंगे जिसमें जितने ज्यादा बॉन्ड उनको तोड़ना उतना ही मुश्किल, उनकी Bond energy उतनी ही ज्यादा। तो सर Bond energy किसकी ज्यादा हो, ट्रिपल बॉन्ड वाले की। यहां से सीधा सीधा बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं भैया कि जो Bond energy है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी बॉन्ड ऑर्डर के।
क्या होगी? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी बॉन्ड ऑर्डर के, यानी कि बॉन्ड ऑर्डर जितना ज्यादा bond energy उतनी ही ज्यादा। नेक्स्ट करते हैं, अगला हमारा बॉन्ड पोलैरिटी और electronegativity difference. Sir bond की पोलैरिटी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस भी हमारा क्या करता है, हमारा इस चीज को आ, बता सकता है, bond energy को डिफरेंशिएट कर सकता है। जैसे हम इसको भी एक क्वेश्चन से समझते हैं। हमारे पास एक क्वेश्चन है एच एफ, एक है एच सी एल, एक है एच बी आर और एक है एच आई। ठीक है भाई, H F, H C L, H B R, H I. अगर हम इनकी Bond energy की बात करें, इनकी Bond energy की बात करें तो भाई इनमें अगर Bond energy की बात करें तो क्या होगा? वैसे भी एक बात तो मैं आपको बता चुका हूँ, अगर साइज हमारा छोटा होगा तो bond strength ज्यादा होगी। भाई इनका साइज भी छोटा है। दूसरी बात, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, हाइड्रोजन को बहुत पास खींच लेगा, क्या होगा, साइज भी कम है, bond length भी कम हो जाएगी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा तो खींच लेगा, bond strength भी बढ़ जाएगी। यानी यहाँ से अगर हम बात करें भाई पोलैरिटी किसमें ज्यादा है, पोलैरिटी भी इसमें ज्यादा है क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस यहाँ पर ज्यादा होगा। तो भाई bond strength तो यहाँ पर हम सीधा सीधा बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं सर, bond strength तो एच एफ की सबसे ज्यादा, फिर एच सी एल, फिर एच बी आर और फिर एच आई। सर इसको इसके साथ कैसे रिलेट करेंगे, यहाँ पर देखें हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सब में सेम है, भाई अंतर किसमें है, अंतर है तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन में। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी फ्लोरीन, सबसे कम आयोडीन, तो यहाँ पर डिफरेंस कम होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस सबसे ज्यादा होगा। सबसे ज्यादा है तो Bond energy भी सबसे ज्यादा, यहाँ से बोल सकते हैं sir bond energy directly proportional होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के, यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस जितना ज्यादा होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस जितना ज्यादा होगा, Bond energy उतनी ही ज्यादा होगी। ठीक है भाई, आगे करते हैं। अगला हमारा एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग। ये तो सीधी सीधी बात है भैया, कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनते हैं सर, एक दूसरे के साथ ओवरलैपिंग से, है ना, एक दूसरे के साथ किससे बनते हैं, ओवरलैपिंग से। ओवरलैपिंग इतनी हुई है, तोड़ो, आराम से तोड़ दोगे। थोड़ी और ओवरलैपिंग हुई, तोड़ो, थोड़ा मुश्किल है, है ना, लेकिन तोड़ देंगे। और ओवरलैपिंग हुई, अगर जब तगड़ी ओवरलैपिंग हो जाएगी तो इनको तोड़ना थोड़ा सा क्या रहेगा, मुश्किल, क्योंकि बॉन्ड हमारा क्या रहेगा, स्ट्रॉन्ग बन जाता है। तो कहने का मतलब सीधा सीधा ये है कि सर जितनी ज्यादा, जितना एक्सटेंट में ओवरलैपिंग हमारी होगी, जितनी ज्यादा ओवरलैपिंग होगी, bond strength उतनी ही ज्यादा होगी, यानी Bond energy भी उतनी ही ज्यादा होगी।
तो यहाँ से सीधा सीधा हमें बोल देना है सर bond energy जो होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी किसके, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग के, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग के। जितनी ज़्यादा ओवरलैपिंग उतना ही ज़्यादा हमारी क्या रहेगी, bond energy रहेगी। तो इसमें तो कुछ ज़्यादा था नहीं। अगला हम बात करते हैं भाई, यह है टाइप्स ऑफ hybridization. बिल्कुल ये जानना जरूरी है हमें, टाइप्स ऑफ hybridization. Sir hybridization भी अफेक्ट करता है क्या bond energy को? बिल्कुल करता भी। hybridization भी bond energy को अफेक्ट करता है। सर कैसे बोलेंगे हम? भाई hybridization तो हमने ऑर्गेनिक में तीन पढ़े हैं, कौन कौन से पढ़े हैं? एसपी पढ़ा है, sp2 पढ़ा है, sp3 पढ़ा है, पढ़ा ही नहीं पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा है। सर इनमें परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर भी पढ़े, पढ़े बिल्कुल। क्या पढ़े सर? अगर हम बात करें यहाँ पर परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर की, एस कितना, तो एसपी में हम पहले भी बता चुके हैं, पहले लास्ट के दो लेक्चर में बता चुके हैं भाई एसपी में आधा एस आधा पी है, यानी 50% एस है, 50% क्या है, पी है। sp2 में 1/3 है, यानी एक तिहाई का हिस्सा है, तो हम बोलेंगे ऑलमोस्ट कितना होता है, 33% होता है, हैं? और अगर sp3 की बात करें हम तो sp3 में क्या 1/4 पार्ट है, यानी कि 25% एस कैरेक्टर। अगर आपको याद दिलाऊं, C triple bond C, C double bond C, C single bond C, हमने क्या देखा था भाई, ट्रिपल बॉन्ड अगर जहां आता है hybridization क्या हो जाएगा सर, एसपी हो जाएगा। डबल बॉन्ड आते sp2 है ना, और सिंगल बॉन्ड आते sp3, ऐसा कुछ था, बिल्कुल था। यहाँ पर परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर कितना है, 50% है सर, यहाँ 33% है, यहाँ 25%। bond strength तो अभी अभी निकाली थी हमने, क्या निकाला था भाई, सबसे ज्यादा bond strength किसमें थी, ट्रिपल बॉन्ड वाले में थी, फिर डबल वाले में, फिर सिंगल वाले में, ये था ना, बिल्कुल था। तो सर परसेंट के हम एस कैरेक्टर परसेंटेज से देखते हैं, bond strength सबसे ज्यादा किसमें, ट्रिपल बॉन्ड वाले, यानी एसपी hybridization. और SP hybridization percentage S character कितना, 50%। इधर से इधर जाने पर परसेंटेज एस कैरेक्टर क्या हो रहा है, कम हो रहा है, यानी कि और एनर्जी भी क्या हो रही है, कम हो रही है। तो हम सीधे सीधे ये बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं sir, bond energy is directly proportional किसके होगी हमारी, परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर के, किसके होगी, परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर के। यानी जितना ज्यादा परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर होगा, जितना ज्यादा परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर होगा, bond energy उतनी ही ज्यादा होगी। भाई ऐसा क्यों? सीधी सीधी बात है सर, एस न्यूक्लियस के सबसे नजदीक होता है तो वहां पर अट्रैक्शन फोर्स भी सबसे ज्यादा होगा। जितना ज्यादा एस उतना ज्यादा अट्रैक्शन फोर्स, और जितना ज्यादा अट्रैक्शन फोर्स स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा, और स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा तो बॉन्ड तोड़ने के लिए एनर्जी उतनी ही ज्यादा तो आपको देनी पड़ेगी। दैट्स वाई उसकी bond energy भी ज्यादा। मुझे लगता है ये वाला फैक्टर भी आपको समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं रेजोनेंस की। तो ये बहुत ही सिंपल सा बात है, आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, सुना होगा, रेजोनेंस जहां होती है मॉलिक्यूल में क्या आ जाती है, स्टेबिलिटी। भाई रेजोनेंस होगी तो स्टेबिलिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी, और स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो किसी भी स्टेबल मॉलिक्यूल को ब्रेक करने में आपको एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी। तो भाई यहाँ से हम सीधा सीधा बोल सकते हैं कि जो Bond energy है, क्या बोलेंगे भाई कि जो Bond energy है अपनी, Bond energy डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी किसके, रेजोनेंस के। अगर रेजोनेंस हो रहा है, रेजोनेंस बढ़ रहा है, तो Bond energy भी उसकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। इसके बाद एक क्वेश्चन और होता है भाई, वो क्वेश्चन बहुत जरूरी है, हमने साइज की बात की थी तो वो क्वेश्चन कहीं ना कहीं हमारे गलती करा देता है। ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, ये जानना बहुत जरूरी है। क्या, जैसे हमारे पास में F two, C L two, B R two और आई टू, इनमें अगर आपसे पूछा जाता है Bond energy किसकी ज़्यादा होगी, तो मोस्टली जो आंसर्स आते हैं वो आंसर बोलते हैं सर अगर हम इनमें बात करें Bond energy की तो सबसे ज़्यादा होनी चाहिए फ्लोरीन की, फिर सी एल टू, फिर बी आर टू, फिर आई टू। क्यों सर? वो इसलिए होनी चाहिए क्योंकि इसका साइज छोटा भी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, जिससे पास पास भी खींचे रहते हैं, तो सबसे ज़्यादा सर Bond energy इसी की होनी चाहिए। लेकिन वो आंसर क्या हो जाता है भैया, गलत। वो आंसर क्या हो जाता है, गलत। फिर सही आंसर क्या है, पहले सही आंसर लिखते हैं, उसके बाद उसका रीजन समझेंगे। सही आंसर ये है भाई, सबसे ज्यादा Bond strength होती है हमारी सी एल टू की, उसके बाद होती है बी आर टू की, उसके बाद होती है हमारा एफ टू की, और उसके बाद होती है हमारी आई टू की। क्या ये Bond strength की बात कर लो या फिर Bond energy की बात कर लो। क्वेश्चन होता है सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? हम तो एक क्वेश्चन तो सीधा सीधा यही आ जाता है कि F2 और Cl2 में Bond strength F2 की ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन नहीं होती, किसकी ज्यादा होती है, Cl2 की। ऐसा क्यों? उसी से ये वाला क्वेश्चन भी हमारा सॉल्व हो जाएगा। देखो भाई होता ये है F2 के केस में, फ्लोरीन की बात करें F single bond F, Cl2 की बात करें Cl single bond Cl, भाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है फ्लोरीन की Cl से, है ना, साइज छोटा होता है, बॉन्ड भी छोटा, Bond strength ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन एक दिक्कत होती है, एक दिक्कत होती है, वो दिक्कत क्या होती है, फ्लोरीन के पास में आपको पता है तीन लोन पेयर होंगे, तीन लोन पेयर इसके पास में भी होंगे, भाई लोन पेयर तो सर इसके पास में भी बिल्कुल होंगे, भाई लोन पेयर इसके पास भी होंगे, लेकिन, लेकिन ये होता है कि यहां पर जो लोन पेयर है, यहां पर जो लोन पेयर है, इनमें क्या होता है, ये बहुत छोटे, भाई फ्लोरीन का साइज बहुत छोटा है, बहुत छोटा है तो लोन पेयर क्या आ जाते हैं, पास पास आ जाते हैं। भाई एक फ्लोरीन ये, दूसरा ये, बॉन्ड बना ये, तो फ्लोरीन जैसे पास पास आए तो इनके लोन पेयर में क्या होगा, रिपल्सन, और रिपल्सन होने की वजह से मॉलिक्यूल स्टेबल नहीं रह पाता, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से इसको तोड़ना बहुत ही आसान, क्योंकि लोन पेयर रिपल्सन एक इधर भागे दूसरा इधर भागे, थोड़ी सी एनर्जी तो ब्रेक हो जाएगी, पर इसी वजह से F2 हमारा बहुत ज़्यादा रिएक्टिव भी होता है, बहुत जल्दी रिएक्शन भी कर जाता है।
क्योंकि इसमें क्या होता है, लोन पेयर लोन पेयर के बीच रिपल्सन होने की वजह से इसकी bond strength क्या हो जाती है, कम हो जाती है किससे, Cl2 से। आप कहेंगे सर लोन पेयर तो Cl में भी है, यहाँ रिपल्सन नहीं होता, होता, लेकिन कंपैरेटिवली इससे कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि Cl का साइज बड़ा है, साइज बड़ा है तो थोड़ा दूर जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनके बीच में जो bond length है वो उनकी बढ़ जाएगी, bond length बढ़ेगी तो थोड़ा दूर जाएंगे, तो यहाँ पर रिपल्सन कम होता है, इसी वजह से रिपल्सन उसमें कम है तो इसकी bond strength ज्यादा, ठीक है ना। इसके बाद सर ऐसे तो फिर इनका भी होना चाहिए ना, लेकिन F2 को तीसरे नंबर पे क्यों लेके आए? तीसरे नंबर पे इसलिए लाए, बेशक इसमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन बीच रिपल्सन हो रहा है, लेकिन साइज तो फिर भी छोटा है ना, इसी वजह से I2 से इसकी bond strength ज्यादा होती है। लेकिन Cl2 और Br2 के कंपैरेटिवली जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू होती है वो F2 की कम हो जाती है due to the electronic repulsion between lone pair lone pair. मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो हम इस लेक्चर में इतना ही करने वाले हैं। तो हमारा bondparameters हमारा हो चुके हैं तीनों हमारे, कौन कौन से हो गए भाई? Bond length की हमने पहले, bond angle किया, bond energy होगी। अब इसके बाद में जो भी लेक्चर्स हम लेके आएंगे उनको देखिए, और साथ के साथ हम कुछ सीरीज भी और स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, और बेल आइकन जरूर दबा लें।